Hi everyone, very good evening and जय हिंद। पहले एक वीडियो मैंने बनाया था, आपने देखा भी होगा कि what is Reasoning Ability. अब Reasoning Ability को अगर आपने समझ लिया है तो अब आपको ये भी जानना चाहिए कि how should I build this Reasoning Ability, what all things you should do. Actually अगर आपको सीरियसली SSB में रिकमेंड होना है तो आपको इन चीज़ों पे ही काम करना चाहिए। आपको इस पे काम करना चाहिए कि मैं कैसे अपने OLQs को उभारूं। अगर आप इस चीज़ पे काम नहीं करेंगे और अगर आप खाली, अ, इस चीज़ पे काम करेंगे कि मैं इस स्टोरी को कैसे लिख दूं, चाहे मैं इस सवाल का इंटरव्यू में कैसे जवाब दे दूं, चाहे मैं कैसे पीजीटी में कैसे फट्टा उठा के बल्ली उठा के और क्या कर दूं वहाँ पे कि मतलब जो है मैं रिकमेंड हो जाऊं, तो ये शॉर्टकट है और personality शॉर्टकट से नहीं बदलती है, ना ही उसमें कोई सुधार आता है शॉर्टकट लेने से। personality पे अगर काम करना है तो मूल मुद्दों पे काम करना पड़ेगा। तो उसी के बारे में एक बड़ा अच्छा वीडियो मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको समझ में आएगा ज़रूर कि क्या करें कि हमारा Reasoning Ability बढ़ जाए। आपको ऐसे सर क्या मार्क करेगा कि लो इन Reasoning Ability, कुछ कारण होगा जिसके चलते उसको लगा होगा कि आपकी Reasoning Ability कम है। उन चीज़ों को अगर आप समझेंगे तो आप ये भी समझ जाएंगे कि मैं कैसे इसको बढ़ाऊं। तो इस अगर आपने मेरे Reasoning Ability वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो भी देखिएगा, उसके बाद इसको देखिए कि कैसे इसको बढ़ाऊं। देखिए Reasoning Ability क्या है, मैंने अपने वीडियो में समझाया था आपको कि Reasoning Ability is more और less your rational thinking. Rational thinking मतलब क्या है? रैशनल थिंकिंग आपका वो एक स्किल है, वो एक शक्ति है आपकी जिसमें कि आप चीज़ों को रैशनली देख सकें, रैशनली सोच सकें, यानी कि बिना इमोशनल हुए सोच सकें। आप कहीं पे भी लाइफ में किसी भी डिसीजन को अगर आप देखेंगे, अपने किसी डिसीजन को, अपने किसी फ्रेंड के डिसीजन को, अपने किसी एनिमी के डिसीजन को, इवन इंटरनेशनल लेवल पे भी देखेंगे, जो बड़ी-बड़ी घटनाएं हो रही हैं आजकल, रैशनल थिंकिंग मिसिंग है। आप अगर रैशनली सोचेंगे तो आप रैशनली सोचने का मतलब है कि आप इमोशनल होके कोई काम करेंगे ही नहीं। मान लीजिए कि, अ, मैं ऐसी एग्जांपल दे रहा हूँ, नॉट एप्लीकेबल टू ऑल, कि मान लीजिए किसी ने आपका दिल तोड़ दिया। अब दिल से आप सोचेंगे तो आप दुखी बैठे रहेंगे, मुंह बना लेंगे, अपसेट हो जाएंगे, आप शायद रोएंगे भी, रोए होंगे भी। रैशनली अगर आप सोचेंगे ना तो कहेंगे कोई बात नहीं, अगर, अ, बहुत अच्छा था, whatever it was, it was so beautiful, it was so good, and, uh, uh, so what if it is not continuing.
And so what uh, if it is not uh, happening the way it should have had been, and I should move on. And of course, there is always someone else. Life तो यहाँ ख़त्म नहीं हो रही ना। मैं आज अहमदाबाद के एक न्यूज़पेपर में मैं पढ़ रहा था, आप सबको पता है मैं गांधीनगर में हूँ, तो उस न्यूज़पेपर में मैंने पढ़ा, कल के न्यूज़पेपर में, आ, आज क्या तारीख है, सत्रह सोलह अक्टूबर को, एक लड़का 18 साल का यंग बॉय, उसने क्या किया, एक 22 साल के लड़के को 8 बार चाकू से मारा, 8 टाइम्स मार दिया उसको। 8 टाइम्स डीप वुंड्स, डीप वुंड समझते हैं आप, मतलब बहुत कितना इमोशनली चार्ज होके उस बंदे ने ये एक्शन लिया कि उसको डीप वुंड्स हो मारा, और उसने 8 बार मारा एक अनदर ह्यूमन को जिसको वो जानता भी था, और फिर अपनी गाड़ी चला के और चला गया वो पुलिस स्टेशन में सुबह सुबह 4 बजे कि मैंने एक बंदे को मार दिया है, वो गाड़ी में है, and this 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 this, and everyone is shocked. Reason जानते हैं क्या था? रीज़न ये था कि ये दोनों जो लड़के थे वो एक ही लड़की को प्यार करते थे। अब आप बताइए, है इसमें कहीं रैशनल थिंकिंग? क्या होगा अब उसका, क्या होगा? कभी वो जीवन को देख ही नहीं पाएगा। Whole life is gone, 18 years. ऐसा क्या तुम इमोशनल चार्ज हो गए कि तुम्हें समझ नहीं आया कि तुम क्या कर रहे हो? ये चीज़ें बातचीत करके सॉल्व, सॉल्व हो सकती थी, और मान लीजिए सॉल्व नहीं भी होती बातचीत करके तो कोई बात नहीं। If it is not working out, not working out. Does it mean that you will go? And this is where I'll say कि there is no rational thinking. It is pure emotionally charged decision. The power of rational thinking is your ability to think about a subject without getting emotional or without bringing the emotional factors into consideration. आप एक एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे, आप मान लीजिए सीजीएल की तैयारी कर रहे थे, आप सीडीएस की तैयारी कर रहे थे, अब आप नहीं हुआ मान लीजिए, तो आप अब इमोशनली चार्ज होके मत बैठिए और मेरा नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, ऐसे उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप सोचिए भैया आपने कहाँ गलती कर दी, क्या आपको ऐसा करना था जो आपने नहीं किया, कौन से सब्जेक्ट्स को आपने कैसे प्रिपेयर करना था, आपने कैसे प्रिपेयर किया, आपने ऑलरेडी एग्ज़ाम एक दे दिया है, अगर दे दिया है तो आपको इतना तो समझ में आएगा कि okay this is where I went wrong. तो रैशनली अगर आप सोचेंगे तो आप सीधा अगले एग्ज़ाम की ओर देख रहे होंगे। तो rational thinking is also Your ability to look at solution. If you are a kind of person who is looking at solution rather than a problem, your reasoning ability is very high, I'll say. तो आप रैशनली सोचना शुरू कीजिए और प्रॉब्लम की बजाय सॉल्यूशन की ओर देखना शुरू कीजिए। दो काम मैंने आपको बता दिए। तीसरा काम मैंने आपको समझाया था कि Reasoning Ability is your logic. Logical reasoning भी आप कह सकते हैं। अब आप ग्रुप डिस्कशन में बैठे हैं, मान लीजिए किसी भी टॉपिक पे बात हो रही है, आप ऐसे ही अंधाधुन बोले जाएँगे जिसका कोई कोरिलेशन नहीं है, यानी कि लॉजिकली आप टॉपिक को नहीं डेवलप कर रहे हैं। आपने कोई भी एक मान लीजिए लीड ले लिया, अब आप उसको लॉजिकली अगर आप डेवलप नहीं करोगे तो किसी को उसमें इंटरेस्ट आएगा ही नहीं। आप अनायास पॉइंट्स देंगे खाली, जो आपने पढ़े होंगे, जो आपको याद होंगे उस समय। पहले आप एक्स वन एक लीड पे बोले, फिर आप दूसरे लीड पे बोलने लगे, फिर तीसरे लीड पे बोलने लगे, आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझे नहीं आएगा। तो अगर आप लॉजिकली उसको बिल्डअप नहीं करेंगे तो किसी को एक तो इंटरेस्ट नहीं आएगा, ऑब्वियस सी बात है। दूसरी बात, आपका Reasoning Ability will look very low straight away. बात हो रही होगी लंदन की, आप घुसा देंगे उसमें जापान। तो अगर आपको लॉजिकल रीजनिंग अपनी बिल्डअप करनी है तो सबसे पहले आपको अपना नॉलेज बिल्डअप करना है। Reasoning Ability is directly proportional to knowledge. अगर आपको नॉलेज बिल्डअप करना है तो आपको पढ़ना है, और पढ़ना मतलब ऐसे नहीं है कि आप, अ, सरसरी निगाह मार रहे हैं, वो नहीं। आपको एनालिटिकली पढ़ना है, उसको डीपली समझना है। You have to understand the depth of it. तो अगर आप डेप्थ में जाएँगे, उसको एनालाइज करेंगे और अगर आप उस पर कोई ओपिनियन डेवलप कर पाएँगे तो आपका Reasoning Ability अपने आप बढ़ जाएगा। अब आपको बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही होगी, नवरात्रि का माहौल है, तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। वेट अ मिनट। तो Reasoning Ability के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है आप एनालिटिकली पढ़िए उसको, खूब एनालिज, एनालाइज कीजिए सब्जेक्ट को, ऐसे ही मत पढ़िए। पढ़ते पढ़ते कोई शब्द आपको मिल गया, टॉपिक में ही कुछ टॉपिक मिल गया, पढ़ रहे थे आप मान लीजिए इसराइल फिलिस्तीन वार, और इस बीच में अचानक से कुछ 1967 का कोई अरब इराक वॉर, अरब इसराइल वॉर का जिक्र हो गया, तो थोड़ा जाइए डीप में कि कब हुआ था, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, और उस पर एक ओपिनियन को जनरेट कीजिए।
I am sorry, मुझे ये वीडियो थोड़ा छोटा करना पड़ेगा बिकॉज अभी बैकग्राउंड में नॉइस शुरू हो गया है, बट इस पे फिर एक और वीडियो बनाएंगे। तो दो तीन स्टेप तो मैंने बता दिए, और भी बहुत सारे स्टेप्स हैं। Reasoning Ability बिल्डअप करेंगे, बहुत सारे OLQs आपके ऑटोमेटिक बिल्डअप हो जाएंगे। इंटरव्यूइंग ऑफिसर जो हैं वो बहुत इंटरेस्ट लेते हैं आपकी Reasoning Ability पे, तो उसको आपको बिल्डअप करना ही चाहिए। जी टी ओज भी आपके ग्रुप डिस्कशन में, लेक्चरेट में, आपके इन्वॉल्वमेंट में और आपकी कंटेंट में बहुत इंटरेस्ट लेते हैं। तो Reasoning Ability is very very important OLQ, build it up and we will make one more video because उसमें बहुत सारी बातें हैं। ये बहुत बड़ा OLQ है इन अ वे, तो अच्छा है कि छोटा ही बना रहे हैं अभी, और इसका पार्ट टू शुरू करेंगे और उस पार्ट टू भी लेके आएंगे और उसके बारे में और बताएंगे। मेरे चैनल को आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करो और इसके बारे में बातें करो। मुझे आज एक फ़ोन आया लड़के का, मैं इतना खुश हुआ। मैं जिम में था और उसने मुझे बताया कि सर मैं यश बोल, श्रेय मिश्रा बोल रहा हूँ, आई थिंक प्रतापगढ़ से, यूपी से कहीं। बोला सर आपके वीडियोस ने मेरे ना दिमाग एकदम क्लियर कर दिया है, क्योंकि मुझे लगता था कि SSB बहुत ही टफ है। फिर बता रहा था कि वो एक एकेडमी में भी चला गया था जब वो एनडी की तैयारी कर रहा था, और उस एकेडमी ने इतना बुरा मेरे साथ, मेरे मतलब साइकोलॉजी के साथ किया। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप there is always a way. And academy जो हैं बहुत सारी, उन्होंने कमर्शलाइज कर दिया है। तो एक्चुअली कमर्शियल जहाँ पे इंटरेस्ट आएगा ना, वहाँ पे कंटेंट तो ख़राब होगा ही। एंड एक्चुअली बहुत सारे टीचर नहीं चाहिए, टीचर एक ही हो तो ठीक है। ऐसा नहीं है कि अब सब लोग अलग अलग तरह से अपना अपना साइकोलॉजी समझाएंगे तो एक्चुअली आप कंफ्यूज होंगे ही। और आजकल तो ये भी हो गया है कि someone who is not even assessor is also talking about assessment, that is a major problem actually. तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सबसे इंपॉर्टेंट शेयर करें, because my video is fighting against all these nonsenses. एक चैनल मेरा इन्होंने गिरा दिया already, I hope this one doesn't go. इसीलिए मैं आप किसी को इन्वॉल्व कर ही नहीं रहा अपने वीडियो बनाने में, ना इसको अपलोड करने में। मैं, मैं समझ गया हूँ कि इट्स अ वॉर। तो बताइएगा कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट कीजिएगा। पार्ट टू के लिए मुझे रिमाइंड भी कराइएगा, मैं जल्दी लेके आऊँगा। इसको थोड़ा काम कीजिए अपने ऊपर, Reasoning Ability built up. In fact all OLQs can be built up, can be enhanced, can be made to shine. तभी तो जो बच्चा पहली बार में, दूसरी बार में, तीसरी बार में, दसवीं बार में रिकमेंड नहीं होता है, वो पंद्रहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं, बीसवीं बार में कैसे रिकमेंड हो जाता है? बिकॉज उसने अपने ऊपर काम किया है। सारे कंफ्यूजन की सतह के दरों को, लरों को हटा के और अपने आप को बदल दिया है। आप भी बदलिए, आप बदल पाएंगे, मुझे पक्का यकीन है। थैंक यू, जय हिंद, सी यू।